हलो फ्रेंट्स में जो जादन आज मैं आपको बताऊंगे कि दो से पांच मिनट में गुलाल को घर पर कैसे बनाना है वो भी इको फ्रेंडी और इसकिन फ्रेंडी अपन केमिकल वाला गुलाल ना यूज करके हम घर में गुलाल बनाएंगे तो इसमें मैंने लिए हैं फूट क मैं और इसको कौन स्टार्च भी बोलते हैं तो ये भी किराने के दुकान पर आपको मिल जाएगा तो चलो मैं अब दिखाती हूँ किस बनाना है तो फ्रेंड्स मैं बनाती हूँ इसको अपके कैसे बनाना यह हमने लिया है मिक्सर का जार तो इसको हम मिक्सी में बनाएंगे अब यहाँ यह हमने लिए है colors तो इन colors को मैंने पानी में गुला के रखा हुआ है तो friends इसमें पहले हम डालते हैं पीला color हमें थोड़ा सा डालना है और इसके बाद हमें चेक करना पड़ेगा अब हम इसको mixer में grind करेंगे friends अब यह मैंने grind कर लिया है अब मैं इसको खोल के दिखाती हूँ कि कैसा बना है काफी अच्छा color आया है अब हमें और कुछ नहीं करना है बस इसको इससे चान लेना है इस तरह से हमें इसको इससे चान लेना है यह देखिए friends कितना अच्छा color का texture आया है friends छनी से चानने के बाद अब इस गुलाल को एक दो खंटे के लिए आप सूखने के लिए रख दें और हाँ इसको चाओं में सुखाना है दूप में नहीं सुखाना है और सूखने के बाद या आप किसी पतले कपड़े से चाने या इसको इसी चननी से एक या दो बार आप चानेंगे तो विल्कुल बारी विल्कुल गुलाल जैसा texture बन जाएगा देखो हमारा गुलाल कितना शुंदर लग रहा है friends अब हम बनाते हैं दूसरा color दूसरे color को भी ऐसे ही बनाना है हमने लिया कॉनिश्टार और इसमें ये जो color है हमने color डाला है अब इसको mixture से grind कर लेंगे friends अब इस गुलाल में आप थोड़ा सा perfume या डियो थोड़ा सा आप डाल लें तो इससे इसमें खुस्बू अच्छी आ जाएगी अब ये हमारा गुलाल बन चुका है अब हम इसको छान लेते हैं color का texture भी काफी सुन्दर आया है ये देखी friends किता सुन्दर color बन किया है friends मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको गुलाल की वीडियो पशान आई होगी तो आप हमारी वीडियो को जादर जादर लाइक करें और सब्सक्राइब करके बैल आइकोन जरूर प्रेस करें जिससे इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहें हैप्पी होली टेक केर आपको आपको आपकोSकत के जादर हैं अजैं å हाण हैं-जमी आपको आपको सुटह treatment